नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का MSP Creators Hub की एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो के अंदर फिर से हम चलने वाले हैं rajasthan के बीकानेर शहर में। बीकानेर से लगभग 50 किलोमीटर की दूरी पर स्थित kolayat के बारे में बात करेंगे, kolayat झील के बारे में बात करेंगे, जो rajasthan की सबसे प्रसिद्ध और लोकप्रिय झीलों में से एक है। बावन घाटों से मिलकर बना और kolayat झील का निर्माण ऋषि कपिल मुनि के तत्वाधान में हुआ था, जिसे कपिल सरोवर का नाम भी जाना जाता है, जो पर्यटकों के घूमने के लिए पिकनिक स्पॉट के रूप में आकर्षण का केंद्र बनी हुई है। kolayat झील, kolayat मंदिर और यहाँ आयोजित होने वाले kolayat mela सभी लोकप्रिय हैं, जो देश के विभिन्न कोनों से पर्यटकों को, तीर्थयात्रियों को अपनी ओर आकर्षित करता है। दोस्तों, इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़ें, अगर आप बीकानेर से हैं या kolayat से भी हैं तो वीडियो को शेयर करना आपका कर्तव्य बनता है। आपके शहर का वीडियो आगे ज़रूर जाना चाहिए, तो वीडियो को तुरंत से शेयर कर दीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, फिर पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। अगर आप बीकानेर घूमने का प्लान बना रहे हैं तो kolayat झील बीकानेर में घूमने के लिए सबसे अच्छी और प्राकृतिक सुंदरता से परिपूर्ण जगह है, जहां आप अपनी दैनिक व्यस्तता से दूर कुछ समय शांति का अनुभव कर सकते हैं। कपिल झील प्रवासी पक्षियों के लिए एक अच्छी जगह है, जहां आप पक्षियों को देख और यहाँ के सुंदर नज़ारों को अपने कैमरे में कैद कर सकते हैं। कपिल सरोवर में नाव की सवारी की सुविधा है, जहां आप नाव की सवारी का असली मज़ा उठा सकते हैं। kolayat झील में आप शाम के समय झील के किनारे टहल सकते हैं और सनसेट का सुंदर नज़ारा देख सकते हैं। आपको बता दें, वैसे तो kolayat झील 24 घंटे खुली रहती है, लेकिन झील में पर्यटकों के घूमने के लिए सुबह 8 बजे से शाम के 6 बजे का समय सबसे अच्छा और सर्वमान्य है। और ये भी कि kolayat झील की पूर्ण और रोमांचक यात्रा के लिए 1-2 घंटे का समय कम से कम अवश्य निकालें। kolayat झील में पर्यटकों के घूमने के लिए कोई एंट्री फीस नहीं है, लेकिन अगर आप यहाँ नौका विहार का लुत्फ उठाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक निश्चित शुल्क का भुगतान जरूर करना होगा। अगर आप बीकानेर में kolayat झील घूमने जाने के बारे में विचार कर रहे हैं तो वैसे तो आप साल के किसी भी समय kolayat झील की यात्रा कर सकते हैं, लेकिन अगर आप kolayat झील के साथ साथ बीकानेर के अन्य पर्यटक स्थल घूमने का प्लान बना रहे हैं तो बीकानेर घूमने जाने का सबसे अच्छा समय अक्टूबर से मार्च के बीच में होता है, क्योंकि इस समय बीकानेर का मौसम खुशनुमा होता है, हल्की हल्की सर्दियां पड़ती रहती हैं। बीकानेर की यात्रा करना काफ़ी अच्छा माना जाता है। और आपको बता दें कि मार्च से शुरू होने वाली ग्रीष्मकाल के दौरान बीकानेर की यात्रा से बचें, क्योंकि इस समय बीकानेर में rajasthan में तापमान 45 डिग्री से भी ऊपर चला जाता है और बीकानेर की यात्रा थोड़ी गर्मपूर्ण हो सकती है। दोस्तों, अब सीधी सी बात है कि कोई kolayat सिर्फ घूमने तो आएगा नहीं, तो अगर आप kolayat घूमने आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप बीकानेर घूमने आ रहे हैं। तो जल्दी से देख लेते हैं कि बीकानेर में घूमने लायक जगहें कौन-कौन सी है। इन सब जगहों पर एक एक वीडियो बनाएंगे, लेकिन फ़िलहाल इनके नाम जान लेते हैं। सबसे पहले आता है जूनागढ़ का किला, जो बीकानेर का किला है। उसके बाद लालगढ़ पैलेस, करणी माता का मंदिर, गजनेर पैलेस, भांडासर जैन मंदिर, देवी कुंड सागर में, गजनेर वन्य जीव अभ्यारण्य, कोडमदेसर मंदिर, साधु सिंह जी का संग्रहालय, रामपुर हवेली, शिवबाड़ी मंदिर, गंगा सिंह जी का संग्रहालय, kolayat मंदिर, लक्ष्मीनाथ जी का मंदिर, गजनेर झील, राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र, इसी के साथ ही बीकानेर में कई सारे और घूमने लायक स्थान हैं। rajasthan के बीकानेर शहर में सबसे पसंदीदा फूड नमकीन, भुजिया और पापड़ है। राजस्थानी स्नैक्स जैसे कचौरी और समोसा है। बीकानेर में गट्टे की सब्जी, दाल बाटी का चूरमा और पकौड़ी के साथ साथ घेवर रबड़ी भी यहाँ के फेमस हैं। तो सर्दियों के समय में गर्मा गर्म कचौरी खाने का आनंद भी आप उठा सकते हैं। दोस्तों, kolayat एक अच्छी घूमने लायक जगह होने के साथ साथ ही बीकानेर की एक तहसील भी है, तो इसी वजह से बीकानेर की तहसील प्लेलिस्ट में भी इसका नाम शामिल है। और अगर आप घूमना आना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देख लिया होगा और आप समझ चुके होंगे कि कौन सा समय और कैसे यहाँ तक पहुँचना संभव है। बीकानेर के kolayat तक पहुँचने के लिए आप हवाई मार्ग, रेल मार्ग और सड़क मार्ग तीनों का उपयोग कर सकते हैं। सबसे नज़दीकी हवाई अड्डा बीकानेर का ही हवाई अड्डा है, जो जयपुर और दिल्ली को बीकानेर से कनेक्ट करता है। इसके साथ ही अगर आप सड़क मार्ग और रेल मार्ग का प्रयोग करते हैं तो सीधे kolayat के लिए सड़कें और हाईवे जुड़ा हुआ है, उसके साथ ही रेल मार्ग भी व्यवस्थित रूप से बना हुआ है, तो आप कैसे भी kolayat पहुंच सकते हैं। दोस्तों, kolayat और कपिल सरोवर पर बना ये वीडियो आपको पसंद ज़रूर आया होगा, तो इसको लाइक कर दीजिएगा और उनके साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा। अगर आप kolayat से, विशेष रूप से बीकानेर से बिलोंग करते हैं तो आपको वीडियो ज़रूर से शेयर करना चाहिए, बाकी आपकी इच्छा है। वैसे कमेंट के अंदर अगर आप वीडियो के अंदर कोई भी आपको सुधार के सुझाव लगते हों, आने वाली वीडियोस किस टॉपिक्स पर बनाने हैं, वो भी कमेंट के अंदर लिख सकते हैं और हमें और बेहतर बनने का प्रयास करने का मौका ज़रूर दे सकते हैं। ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए MSP Creators Hub को अभी सब्सक्राइब कीजिए।